Hello दोस्तों, मैं प्रशांत और आज के इस वीडियो में हम एक और आईपीओ tbo TEK का एनालिसिस करने जा रहे हैं। और इस आईपीओ का जो हम एनालिसिस करेंगे वो डिफरेंट एंगल से एनालिसिस करेंगे। सबसे पहले इसके बिजनेस मॉडल को हम समझेंगे, उसके बाद देखेंगे कि इसका फाइनेंशियल्स कैसा है, उसके बाद देखेंगे वैल्यूएशंस कैसा है, क्या ये आईपीओ सस्ता है या फिर महंगा है, इसका पीयर्स के साथ कंपेरिजन करेंगे और एट लास्ट हम देखेंगे कि ग्रे मार्केट में इस आईपीओ का कैसा डिमांड है, क्या ये IPO as a listing gains हमें कुछ प्रॉफिट बना के देगा या फिर नहीं देगा, और प्रॉफिट बना के देगा तो कितना देगा। ये सब कुछ एनालाइज करने के बाद आप खुद से आसानी से डिसीजन ले सकते हो कि इस आईपीओ में आपको पैसा लगाना है, यानी इस आईपीओ में अप्लाई करना है या फिर पैसा नहीं लगाना है, यानी इस आईपीओ को अवॉइड करना है। तो चलिए सबसे पहले ये कंपनी काम क्या करती है इस चीज़ को हम समझते हैं। तो अगर हम इसके बिजनेस मॉडल को समझें तो ये आपका one of the leading global travel distribution platform है। अगर हम इसको आसान शब्दों में समझें तो ये आपका एज ए ट्रैवल एजेंट के रूप में काम करता है। अगर आप कहीं घूमने जाते हैं या फिर कहीं जाते हैं तो उससे रिलेटेड जो भी सर्विसेज होती है, जो भी फैसिलिटीज होती है, वो प्रोवाइड करने का काम करता है। चाहे टिकट बुक करने का काम हो, चाहे आप एरोप्लेन का टिकट ले या फिर ट्रेन का टिकट ले, ये प्रोवाइड करता है। होटल बुक करना हो, यहाँ से आप आसानी से होटल बुक कर सकते हैं। अगर आपको पूरा हॉलीडे पैकेज चाहिए तो ये भी आपको प्रोवाइड करता है और इससे रिलेटेड और भी जितने सर्विसेज होते हैं ये प्रोवाइड करता है। यानी जो काम आपका मेक माई ट्रिप करता है वही काम आपका tbo TEK भी करता है। तो ये और सब कंपनी से अलग कैसे है? तो एक फैसिलिटीज है जो कि इसको अलग बनाता है। जैसे ही हम बाहर घूमने जाते हैं, यानी इंडिया के बाहर की हम बात कर रहे हैं, तो क्या होता है, करेंसी एक्सचेंज में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। लेकिन ये क्या काम करता है, जो भी सप्लायर हो या फिर बायर्स हो, दोनों को लोकल करेंसी में डील करता है, जिससे आसानी होती है लोगों को। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे एम्प्लॉय की बात करें तो 2000 से ज़्यादा इसके पास एम्प्लॉय है, यानी लोग इसके लिए काम करते हैं। और इसका जो क्लाइंट है वो 7500 डेस्टिनेशन से ज़्यादा घूम चुके हैं। और अगर हम कंट्री वाइज देखें तो 100 कंट्रीज से ज़्यादा में इसके क्लाइंट्स ट्रैवल कर चुके हैं। तो ये सारा डेटा देख के सिंपल समझ में आ रहा है कि इसके पास एक बेहतरीन क्लाइंट बेस है। और ये बिजनेस मॉडल आप आसानी से समझ ही गए होंगे। सिंपल शब्दों में बोले तो ट्रैवल से रिलेटेड जो भी सर्विसेज या फैसिलिटीज होता है वो प्रोवाइड करने का काम ये कंपनी करता है। तो चलिए इस आईपीओ से रिलेटेड कुछ और डिटेल्स के ऊपर हम बात करते हैं, लेकिन उससे पहले जो कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स है वो हमें ध्यान करना है ताकि आईपीओ मिस ना हो जाए। तो सबसे पहले ये जो आईपीओ ओपन हो रहा है एट ऑफ मे को ओपन होगा और टेंथ ऑफ मे को क्लोज हो जाएगा। अगर आप डेट पे फोकस करें तो सेम डेट को एक और आईपीओ आ रहा है AADHAR HOUSING FINANCE, और उस आईपीओ का हमने ऑलरेडी डिटेल एनालिसिस करके वीडियो बना लिया है।
अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, नहीं तो आप आई बटन पे भी क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए अब अगर हम आगे बात करें तो इसका जो प्राइस बैंड है वो 875 से लेकर 920 है, लेकिन लोअर प्राइस बैंड भूल जाइए, 920 प्राइस बैंड है, ये आपको ध्यान रखना है। लॉट साइज की बात करें तो 16 शेयर्स का लॉट साइज है। अगर आप इस आईपीओ में अप्लाई करते हैं तो मिनिमम फंड जो चाहिए होगा 14,720 का फंड चाहिए होगा। इशू साइज की बात करें तो 1550 करोड़ का इशू साइज है, जिसमें से सिर्फ 400 करोड़ फ्रेश इशू है, यानी इस आईपीओ में से 400 करोड़ कंपनी के पास जाएगा, बाकी 1150 करोड़ जो लोग अपना शेयर्स बेच रहे हैं उनके पास जा रहा है। थर्टीन ऑफ मई को आपको पता चल जाएगा कि इस आईपीओ का अलॉटमेंट आपको मिला है या फिर नहीं मिला है, और फोर्टीन ऑफ मई को आपको रिफंड मिल जाएगा अगर आपको अलॉटमेंट नहीं मिलता है तो। और लिस्टिंग डेट की बात करें तो फिफ्टींथ ऑफ मई को इसका लिस्टिंग होने वाला है। तो चलिए अब हम इसके सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट फाइनेंशियल्स के ऊपर बात करते हैं, जिससे हमें थोड़ा सा आइडिया मिलेगा ये कंपनी अच्छी है या फिर नहीं है। तो अगर हम इसके फाइनेंशियल्स पे फोकस करें तो सबसे पहले एसेट्स काफ़ी शानदार है और ये कॉन्सिस्टेंटली ग्रो कर रहा है। रेवेन्यू की अगर हम बात करें तो रेवेन्यू भी काफ़ी अच्छे पेस के साथ ग्रो कर रहा है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, इस पे थोड़ा सा हम डिस्कस करना चाहेंगे। क्यों? क्योंकि इससे कंपनी के कॉन्फिडेंस को दिखा रहा है, कंपनी के स्ट्रेंथ को दिखा रहा है। कोविड के बाद सबसे ज़्यादा जो इम्पैक्ट हुआ था वो ट्रैवल इंडस्ट्री को हुआ था, और उसके बाद जो रिजल्ट आया देखिए 2021 में ये 34 करोड़ का लॉस शो किया था। लेकिन अब कंपनी का स्ट्रेंथ देखिए, अगले फाइनेंस ईयर में 34 करोड़ के लॉस से ऑलमोस्ट 34 करोड़ के प्रॉफिट में आ गया। ये बड़ी बात है और ये चीज़ आपको नोट करना चाहिए इस कंपनी के स्ट्रेंथ के लिए। और सिर्फ यही नहीं, एफ वाई ट्वेंटी थ्री में 34 करोड़ के प्रॉफिट से सीधे लगभग आपका 150 करोड़ के प्रॉफिट में आ गया, और एफ वाई ट्वेंटी फोर भी इसी तरीके का शानदार रहने वाला है। नेटवर्थ की बात करें तो ये भी काफ़ी तेजी से ग्रो कर रहा है। रिजर्व एंड सरप्लस ये भी आपका इंक्रीज हो रहा है। और यहाँ पे एक और पॉजिटिव है, टोटल बोरोइंग। अगर हम दूसरे कंपनी की बात करें तो डेटा तो बढ़ता है, लेकिन उसके साथ साथ कंपनी का जो कर्ज है, टोटल बोरोइंग है, वो भी इंक्रीज होता है। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, टोटल बोरोइंग आपका घटा है, मतलब कंपनी के पास कर्ज भी ऑलमोस्ट नहीं के बराबर है। तो अगर हम फाइनेंशियल्स देखें तो ये काफ़ी बेहतरीन फाइनेंशियल्स माना जाएगा, one of the best financial माना जाएगा अगर हम ट्रैवल इंडस्ट्री कंपनी की बात करें तो। तो हमने इसके फाइनेंशियल्स को देख लिया, लेकिन सिर्फ फाइनेंशियल्स के भरोसे तो आईपीओ में अप्लाई नहीं करेंगे, क्योंकि फाइनेंशियल्स अच्छा होगा और वैल्यूएशंस महंगा दे देगा तो भी हमें कोई भी प्रॉफिट नहीं मिलेगा एज ए लिस्टिंग गेन्स। तो हमें वैल्यूएशंस के ऊपर भी बात करना होगा। तो चलिए उसके ऊपर हम बात करते हैं। तो सबसे पहले ये जो कंपनी है ये आपका छोटा मोटा कंपनी नहीं है, ऑलमोस्ट आपका 10,000 करोड़ की कंपनी है। रिटर्न ऑन नेटवर्थ 30% करीब है, क्वाइट इंप्रेसिव है। प्राइस टू बुक वैल्यू की अगर हम बात करें तो ये आपका 18 टाइम्स के करीब बन रहा है। तो बुक वैल्यू से अगर हम कंपेयर करें तो ये आईपीओ थोड़ा सा आपको महंगा दिखेगा, लेकिन क्या आईपीओ वाकई महंगा है ये हमें देखना होगा जब हम इसके पीयर्स के साथ पी का कंपेरिजन करेंगे। उससे पहले अर्निंग पर शेयर्स आपका 14 से 18 करीब है, जो कि आपका ठीक ठाक माना जाएगा, और पी लगभग आपका प्री आईपीओ 64 है, पोस्ट आईपीओ 48 होगा। तो यहाँ पे हम 64 लेके चल रहे हैं और देख रहे हैं कि इसका पीयर्स का पीई कैसा है। उसके बाद हम यहाँ पे डिसीजन लेंगे कि ये आईपीओ सस्ता है या महंगा है, और अगर महंगा भी है तो क्या एज ए लिस्टिंग गेंस यहाँ पे कुछ प्रॉफिट के स्कोप बन रहे हैं या नहीं बन रहे, वो यहाँ पे हमें एनालाइज करना होगा। तो चलिए इसके पीयर्स से कंपेरिजन करते हैं। तो इसके पीयर्स में जो दिग्गज नाम आ रहा वो रेट गेन ट्रैवल का आ रहा है और ये इस फील्ड की काफ़ी दिग्गज कंपनी है। और इसका पीई की अगर हम बात करें तो 113 के करीब इसका पीई आ रहा है और इसके कंपेरिजन में इसका पीई लगभग आपका ऑलमोस्ट हाफ के करीब ही है। रिटर्न ऑन नेटवर्थ इस इंडस्ट्री में सबसे बेहतरीन है, बाकी सारा डेटा भी अपने पीयर्स से बेहतर ही देखने को मिल रहा है। तो इसका फाइनेंशियल्स काफ़ी शानदार है, कंपनी के पास एक्सपीरियंस मैनेजमेंट टीम है, सब कुछ है। तो इस लिहाज से आईपीओ जो है वो आपका कंप्लीटली फेयर वैल्यूड है या फिर स्लाइटली आप महंगा ही बोल सकते हैं। लेकिन स्लाइटली महंगा होने के बावजूद भी डेटा इतना शानदार है तो यहाँ पे लिस्टिंग गेन्स के रूप में एज अ प्रॉफिट के चांसेस बन रहे हैं। अब एज अ लिस्टिंग गेन्स कितना प्रॉफिट मिलेगा ये हमें देखना है और वो मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन उससे पहले कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो हमें डिस्कस करना होगा। क्या है इस आईपीओ का पॉजिटिव और निगेटिव जो कि हमें देखना होगा, तब जाके हमें एक कंप्लीट एनालिसिस मिलेगा। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था ये one of the leading travel platform है जिसका प्रेजेंस 100 कंट्रीज से ज़्यादा है। इस पूरे इंडस्ट्री में और कंपनी में दोनों में ग्रोथ पोटेंशियल काफ़ी शानदार है और ट्रैवल इंडस्ट्री में ये one of the recognised name है जिसके कारण से लोगों का इसके ऊपर भरोसा बना हुआ है। तो ये सारा इसके पॉजिटिव्स में काउंट होता है। निगेटिव्स के ऊपर अगर हम बात करें तो ज़्यादा कोई खास निगेटिव नहीं है। एक निगेटिव है कि इस इंडस्ट्री में कंपटीशन बहुत ज़्यादा है और जो फाइनेंशियल्स है सेम फाइनेंशियल्स डेटा को आगे कंटिन्यू कर पाना थोड़ा सा मुश्किल है और अगर कंटिन्यू करता है तो शानदार रिटर्न आपको देखने को मिलेगा। दूसरा है कि इसका डिपेंडेंसी टोटल ट्रैवल इंडस्ट्री पे है, तो कोविड जैसा सिचुएशन अगर आगे भी अराइज होता है तो सबसे ज़्यादा इंपैक्ट इसी पे देखने को मिलेगा। लेकिन आपको पता ही है कि कोविड जैसा सिचुएशन बार-बार नहीं आता है और आने वाले समय में ट्रैवल इंडस्ट्री का ग्रोथ काफ़ी शानदार है। तो ओवरऑल निगेटिव्स में कुछ खास नहीं है। तो अब हम फाइनली डिसीजन पे आते हैं कि इस आईपीओ में हमें करना क्या है।
तो ग्रे मार्केट में इस आईपीओ का शानदार डिमांड है और ये अपने इशू प्राइस से चार सौ तीस रुपए के प्रीमियम पे ट्रेड कर रहा है एज ऑन फिफ्थ मई 2024। लेकिन जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है वो आपका डेली चेंज होता है, तो डेली आप गूगल पे जाके इस आईपीओ का नाम डाल के ग्रे मार्केट प्रीमियम सर्च करेंगे तो देखने को मिल जाएंगे। तो एज ऑन फिफ्थ में ये हमें कितना प्रॉफिट देगा, तो वो प्रॉफिट कैलकुलेशंस के लिए हमें ये सब की जरूरत होगी, मतलब इसका लॉट साइज क्या है और इस आईपीओ में कितना फंड लग रहा है। तो लिस्टिंग प्राइस की अगर हम बात करें तो अपर प्राइस में 920 है और 430 का प्रीमियम ऐड कर दें तो 1350 के प्राइस के आसपास लिस्ट हो सकता है अगर हम एज ऑन थर्ड मई के ग्रे मार्केट प्रीमियम की माने तो। अगर वर्स्ट लिस्टिंग की बात करें तो वर्स्ट केस में भी ये आपका 1000 के करीब लिस्ट होगा और अगर और बेहतर रहा तो ये 1500 के करीब भी लिस्ट हो सकता है। मतलब यहाँ पे निगेटिव लिस्टिंग के जो चांसेस हैं वो बहुत कम है, नहीं के बराबर है। मतलब ये IPO as a listing gains कुछ ना कुछ प्रॉफिट आपको जरूर बना के देगा। कितना प्रॉफिट देगा, तो लॉट साइज इंटू आप ग्रे मार्केट प्रीमियम करते हैं, ये आ जाएगा जो कि आता है आपका 6880 के करीब, यानी ऑलमोस्ट आपका 50% के करीब प्रॉफिट देगा एज अ लिस्टिंग गेंस। तो मैंने सारा कुछ यहाँ पे आपके साथ शेयर कर दिया। अब आप लोग हमें कमेंट करके बताइए कि इस आईपीओ में आप क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे या फिर अवॉइड करेंगे। आपके कमेंट का हमें इंतजार रहेगा। सो that's all, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।